नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। दोस्तों आप लोग जानते हैं कल कम्युनिटी में एक मैंने पोस्ट डाला था और उसमें मैंने आप लोगों से बोला था कि आप लोगों की जो जो समस्याएं हैं कमेंट बॉक्स में आप लोग मेंशन करो। तो मैंने यहाँ पर पंद्रह बच्चों के सवाल उठा लिए हैं और उनके जवाब मैं आप लोगों को दूंगा। हाँ, नेक्स्ट जो Q&A की वीडियो है वो आप लोगों को सैटरडे या संडे को मिलेगी। अभी आप लोगों के जितने भी सवाल हैं जो मुझे लगा कि आप लोगों को जो है इसका जवाब नहीं मिल पा रहा है और मैंने वीडियोस में क्लियर भी नहीं किया है ज़्यादातर बच्चों को, तो वो जो है सवाल मैं पिक करके आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन लेकर आ गया हूँ। लेकिन मेरी आप वीडियोस को रेगुलरली देखते हैं ना, मैंने I think एक भी सवाल ऐसा है जो मैंने अभी तक नहीं छोड़ा, लेकिन फिर भी जब आप लोगों से प्रॉमिस किया था Q&A वीडियो लानी है तो मैं लेकर आ गया हूँ। दोबारा से बोल रहा हूँ, अगर अभी भी कोई सवाल है माइंड में प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन करो। सैटरडे जो आएगा और संडे जो आएगा, इन दोनों में से एक दिन में आप लोगों को Q&A की वीडियो फिर से मिल जाएगी। पहला जो सवाल है वो आप लोगों का बघेली व्लॉग्स जी की तरफ से है। ये पूछ रहे हैं सर मैंने दो ट्रेड से आईटीआई किया, एक कोपा से एक फिटर से, क्या दोनों से फॉर्म फिल कर सकता हूँ? दूसरा इनका क्वेश्चन है सर इसकी तैयारी के जो है कैसे करें, तैयारी कहाँ से करें हम लोग, तो मैं जो है ये भी आपको बता दूंगा। तो इनके पहले सवाल का जवाब देते हैं। तो भैया देखो, आपने दस ट्रेड से आईटीआई किया हो, बीस ट्रेड से आईटीआई किया हो, आप सबसे फॉर्म फिल कर सकते हैं। लेकिन अब आप ये समझो, अगर आप दो ट्रेड से आईटीआई करके बैठे हैं तो दोनों ट्रेड से आप फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आपकी डबल मेहनत हो जाएगी। और दूसरा ये इम्पैक्ट मैं आप लोगों को बता देता हूँ, लास्ट टाइम भी ये इम्पैक्ट हुआ था, बच्चों ने तीन तीन ट्रेड से फॉर्म फिल किया था। हमारे देश में बहुत सारे बच्चे हैं तीन तीन ट्रेड से आईटीआई करके बैठे हैं और उनका एग्ज़ाम दो ट्रेड का एक साथ पड़ गया, तो उस टाइम पर आप लोग फंस जाओगे। मेरी जो पर्सनल रिकमेंडेशन है आप लोगों को, किसी एक ट्रेड को पकड़ो और एक ट्रेड से फॉर्म फिल करो और उसमें अपना हंड्रेड परसेंट दो, आप लोगों को डाइवर्ट नहीं होना है, ठीक है। इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखो, इससे आप लोगों को सफलता ज़रूर मिलेगी। एक जो है आगे बढ़ने से पहले एक क्वेश्चन का जवाब और दे दूँ। कुछ बच्चे बोल रहे थे स्ट्रेटजी की वीडियो लेकर आइए, तो स्ट्रेटजी की video digital board next week आ रहा है, स्ट्रेटजी की वीडियो आप लोगों को उसी पे मिलेगी, तो आप लोग प्लीज़ उसके लिए थोड़ा पेशेंस रखो। इनका दूसरा क्वेश्चन है सर पढ़ाई कहाँ से करें। देखो भाई आप लोग जानते हैं पढ़ाई के लिए मैं आप लोगों को पहले ही इन्फॉर्म कर चुका हूँ, मैंने लिंक भी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। 189 में आप लोग अपनी कोई सी भी ट्रेड हो आप लोगों की, आप लोग मटेरियल लेके तैयारी कर सकते हैं। आपको यकीन नहीं होगा 189 में ही जो फिटर, टनर और मशीनिस्ट के बच्चे हैं उनको मैं जो है अपना वीडियो लेक्चर्स का कोर्स उसी कॉस्ट में दे रहा हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट उनको दूंगा बच्चों को मैं, ठीक है। 189 के साथ ही पीडीएफ तो दूंगा ही दूंगा और उन बच्चों को जो है लेक्चर्स भी प्रोवाइड करूंगा। मुझे हज़ार बारह सौ रुपये, सात सौ रुपये, आठ सौ रुपये आप लोगों से नहीं लेने हैं, उतनी ही कॉस्ट में मैं आपको सब कुछ प्रोवाइड कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। दूसरा सवाल है ये आनंद जी का, ये बोल रहे हैं सर मेरा ITI and diploma in civil engineering है, दोनों है, तो हम दोनों फॉर्म फिल कर सकते हैं, यस आप एलिजिबल हो।
दोनों से फॉर्म फिल कर सकते हैं। लेकिन जो मैंने पीछे बात आप लोगों से की है कि दोनों से फॉर्म फिल करके आप प्लीज़ अपने माइंड को डाइवर्ट मत कर लेना। अगर आप में वो क्षमता है, आप में वो कैपेसिटी है दोनों चीज़ों की पढ़ने की, तो आप प्लीज़ फिल कीजिए दोनों से। हाँ, और इस चीज़ का ध्यान रखना, दोनों ट्रेड का या डिप्लोमा या फिर आईटीआई से दोनों से फॉर्म फिल कर रहे हैं, आपका एग्ज़ाम सेम डे पे नहीं होना चाहिए, वरना आप लोगों की दोबारा दिक्कत हो जाएगी। तो इन चीज़ों को देखकर ही आप लोग सोचो और फिर जो है फॉर्म को फिल करना। नेक्स्ट जो सवाल है वो मिस्टर अभी व्लॉग्स का है। ये बोल रहे हैं सर एग्ज़ाम रिटर्न होगा या ऑनलाइन होगा और क्वेश्चन कैसे आएंगे, टिक करने वाले या पूरा डेफिनेशन लिखना पड़ेगा। तो ये भी यार इंपॉर्टेंट सवाल था। तो यहाँ पर सबसे पहले तो आप लोगों का एग्ज़ाम रिटर्न जो सब्जेक्टिव होता है ना, सब्जेक्टिव नहीं आएगा, ना ही आप लोगों का ऑफलाइन पेपर होगा। आप लोगों का पेपर होगा सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, जिसमें आपको एमसीक्यू दिए जाएंगे और वो जो एमसीक्यू है आपको टिक करके जो है यहाँ पर उसका जवाब देना पड़ेगा। ठीक है, I hope कि इसका सवाल का जवाब आप लोगों को मिल गया। नेक्स्ट जो सवाल है ये है अविनाश जी का। ये बोल रहे हैं सर आईटीआई वालों का जो ट्रेड क्वेश्चंस हैं जो होगा वो हर ट्रेड से अलग-अलग होगा या फिर मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल या दो सिर्फ रहेगा, और सर मैकेनिकल ग्रुप में कौन-कौन से ट्रेड पढ़ने होंगे प्लीज़ बताएं। मेरा ट्रेड मशीनिस्ट है, मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं सिर्फ अपने ट्रेड का पढ़ूं या फिटर टर्नर ये सब पढ़ूं। देखो भाई, सबसे पहले तो आप लोगों को बता दूं कि आपको सबसे पहले तो अपनी ट्रेड पे फोकस करना है। आपके जितने भी चैप्टर्स हैं जो आपने पढ़ाई किए थे आईटीआई के टाइम पे, उनको पूरा अच्छे तरीके से, अ, हजम कर लो, उनको जो है अच्छे तरीके से पढ़ लो। फिर जो आपके चैप्टर हैं आप म-, मशीनिस्ट के फिटर से मिलते हुए, प्लीज़ आप जो है उनसे मिलते हुए चैप्टर से भी थोड़ा सा पढ़ लो। हाँ, अगर आप ये सोच रहे हो कि आपका जो है थर्टी परसेंट फिटर से दे दिया जाएगा मैकेनिकल में, ट्वेंटी परसेंट यहाँ पर जो है आपको दूसरी कैटेगरी से टर्नर से दे दिया जाएगा, फिफ्टी परसेंट मशीनिस्ट का आएगा, तो ऐसा नहीं है। अस्सी के अस्सी जो आप लोगों के मार्क्स दे रखे हैं, जो कैटेगरी है सी बी टी वन में ही सेकंड कैटेगरी, वो आपकी मशीनिस्ट ट्रेड से ही आएगा। आपको इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी ट्रेड पे फोकस करो। हाँ, फिटर का थोड़ा सा आप जो है पार्ट देख लेना जो आपकी ट्रेड से मिलता जुलता हो, ठीक है। सो आई होप कि इसका सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा। नेक्स्ट जो सवाल है ये मोना खान का है। ये बोल रहे हैं सर मैंने आईटीआई से कोपा, आ, कर आईटीआई कोपा से कर रखी है और डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेंटेशन से कर रखा है, तो सर दोनों में फॉर्म फिल, आ, कर सकता हूँ? I hope कि इसका सवाल का जवाब मैंने पीछे वाली जो कम बच्चों के सवाल है उसमें दे दिया। आप प्लीज़ वीडियो को थोड़ा सा पीछे करके उसका जवाब देख लो। वैसे आप दोनों ट्रेड से फॉर्म फिल कर सकते हैं, पूरी व्याख्या मैंने पीछे कर दिया, आप प्लीज़ उस पर गौर कीजिए।
नेक्स्ट जो सवाल है वो मुकेश जी का है। ये बोल रहे हैं सर क्या नेगेटिव मार्किंग होती है पेपर में और ट्रेड पेपर की जो तैयारी है कहाँ से करें? देखो भाई, नेगेटिव मार्किंग मैं आप लोगों को पहले ही बोल चुका हूँ, नेगेटिव मार्किंग DRDO के एग्जाम में नहीं होगी Technician A में, बिल्कुल आप लोग परेशान मत होइए। तैयारी कहाँ से करें इसके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में, तैयारी आप वहाँ से कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर जो है आपका एक बच्चे का सवाल है, सर अप्रेंटिस वालों को कोई बेनिफिट मिलेगा? देखो भाई, अप्रेंटिस वालों को सी बी टी वन में किसी प्रकार का बेनिफिट नहीं मिलेगा, ना उनका जो फर्स्ट कैटेगरी है जिसमें चालीस नंबर है और जो सेकंड कैटेगरी है जिसमें अस्सी क्वेश्चन है, उसमें से किसी में भी बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। हाँ, जो आपका ट्रेड टेस्ट है, स्किल टेस्ट है, उसमें आपको वरीयता दी जा सकती है क्योंकि आपने DRDO से अप्रेंटिस की है, अन्य किसी विभाग से की है तो zero percent, one, zero point one percent भी आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। कोई इन्होंने मेंशन नहीं कर रखा कि आपको जो DRDO से कर रखी है आपको बेनिफिट मिलेगा। मैं एक जो है प्रायोरिटी के बेस पे बता रहा हूँ क्योंकि जिस बच्चे ने यहाँ से अप्रेंटिस की है उस बच्चे को यहाँ पर प्रैक्टिकल के टाइम पे, स्किल टेस्ट के टाइम पे थोड़ी नॉलेज होगी और वो सारा जो है उनको जवाब दे सकता है ईजिली और जो भी प्रैक्टिकल है वो ईजिली क्रैक कर सकता है। तो अलग से कोई बेनिफिट स्पेशल आपको नहीं मिलेगा। नेक्स्ट जो सवाल है कुणाल शर्मा जी का है, सर इसमें हाइट कितनी चाहिए और एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग है? नेगेटिव मार्किंग तो नहीं है, इसका जवाब पीछे दे दिया। हाइट के लिए बच्चे परेशान हो रहे हैं तो भैया देखो DRDO में नोटिफिकेशन में हाइट का क्राइटेरिया कहीं पर भी नहीं है। आप चाहे चार फुट के हों, चाहे आप साढ़े चार फुट के हों, चाहे आप दस फुट के हों, चाहे सात फुट के हों, चाहे छः फुट के हों, आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। नेक्स्ट जो सवाल है वो शुभम कुमार जी का है। सर बोल रहे हैं सर मेरा ट्रेड है आईटीआई में डीजल मैकेनिक, क्या मैं फॉर्म फिल कर सकता हूँ? देखो भाई, डीजल मैकेनिक से मैं भी थोड़ा उदास हूँ। एक्चुअली डीजल मैकेनिक की जो ट्रेड है ना, इसमें डिपार्टमेंट ने बहुत कम वैकेंसी दे रखी, चार वैकेंसी अनरिजर्व कैटेगरी में। अब बच्चा ये सोच रहा है फॉर्म फिल करूँ या ना फिल करूँ। अगर मैं पर्सनली आपको रिकमेंड करूँ, वैकेंसी लंबे समय बाद आई है, आप इसका फॉर्म फिल कर दो, बाद में डिसाइड करना पेपर देना है या नहीं देना। मेरे अकॉर्डिंग आपको फॉर्म फिल करना चाहिए। अगर मान लो उन चार में से आपका अब चार वैकेंसी है, आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा चलेगा, आपका सीबीटी बहुत अच्छा चलेगा, तो काहे की परेशानी, चाहे एक वैकेंसी हो चाहे दस वैकेंसी हो, आपको मौका तो मिल जाएगा। तो मेरे अकॉर्डिंग आपको फॉर्म फिल करना चाहिए। कंपटीशन मैं समझ सकता हूँ कंपटीशन बहुत ज़्यादा होगा, लेकिन अब देखो डिपार्टमेंट ने वैकेंसी निकाली है, हम इस पर कोई अड़चन तो कर नहीं सकते हैं, ना कुछ सवाल उठा सकते हैं जो है लोगों के सामने। नेक्स्ट जो सवाल है वो विक्की जी का है। ये बोल रहे हैं सर DRDO CEPTAM में अप्रेंटिस कंप्लीट वालों का फॉर्म अप्लाई हो सकता है? देखो भाई, इन्होंने जो क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया रखा है वो टेंथ प्लस आईटीआई रखा है, अप्रेंटिस का कुछ भी क्राइटेरिया नहीं है। हाँ, अगर आपने टेंथ प्लस अप्रेंटिस किए तो आप इसका फॉर्म नहीं फिल कर पाओगे। टेंथ प्लस आईटीआई की है तो आपने जो है यहाँ पर देखा होगा, दे रखा है नोटिफिकेशन में, आप फॉर्म फिल कर पाओगे।
Tenth plus ITI plus apprentice है तो अप्रेंटिस का कोई काम नहीं है, टेंथ प्लस आईटीआई के बेस पे आप फॉर्म फिल कर पाओगे। आई होप विक्की जी आपके सवाल का जवाब आपको मिल गया और साथ में जो बच्चे हैं उनका भी जवाब उनको मिल गया। इसके बाद सर क्या मैं, ये दिनकर जी का सवाल है, सर क्या मैं एमएमवी वाले ट्रेड के स्टूडेंट्स ऑटोमोबाइल ट्रेड में अप्लाई कर सकते हैं? प्लीज़ सर बताएं, क्या सर ऑटोमोबाइल की कोई अलग से ट्रेड होती है आईटीआई में? सर मेरा ये क्वेश्चन का आंसर बताएं। तो दिनकर जी आप लोगों को बता दूं कि एमएमवी ट्रेड जो है नोटिफिकेशन में अलग दे रखी है, जिसकी जो वैकेंसी है वो अलग है, और जो ऑटोमोबाइल है पहले नंबर पे जो टेक्नीशियन में आप लोगों को दे रखा है उसकी अलग वैकेंसी है। तो दोनों को आप मिक्स मत करो। ऑटोमोबाइल की पाँच वैकेंसी दे रखी है और जो हमारी जो एमएमवी की ट्रेड है उसमें तेरह वैकेंसी दे रखी है। तो दोनों ट्रेड अलग अलग है। हमारे देश में ऑटोमोबाइल की भी ट्रेड होती है आईटीआई की और एमएमवी की भी होती है। तो दोनों ट्रेड को मिक्स मत करो, दोनों ट्रेड अलग है, दोनों का फॉर्म आपको अलग अलग फिल करना पड़ेगा। अगर आप ये सोच रहे हैं ऑटोमोबाइल वाला बच्चा एमएमवी में चले जाएगा या एमएमवी वाला बच्चा ऑटोमोबाइल में फॉर्म फिल कर देगा, तो ऐसा नहीं है। आई होप दिनकर जी आपके सवाल का जवाब आपको मिल गया। कवि अमन जो नरदोली जी हैं, इनका सवाल है, सर क्या पेपर के सेक्शन बी यानी जो सीबीटी वन में सेक्शन टू दे रखा है अस्सी नंबर का, ये बोले सर क्या पेपर के सेक्शन बी में केवल ट्रेड थ्योरी ही आएगी? तो यहाँ पर ये एक क्वेश्चन इसमें जो है इंक्लूड किया है इन्होंने, ED workshop calculation and science employability skill से कोई प्रश्न तो नहीं आएगा? तो भाई देखो ट्रेड थ्योरी में इनसे कोई मतलब नहीं है, ना ईडी से, ना वर्कशॉप कैलकुलेशन से, ना साइंस से, ना एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से। आपका जो मेन फोकस है वो आपको आपकी ट्रेड का पढ़ना पड़ेगा। जो ट्रेड के जो चैप्टर होते हैं ना, आपने देखा होगा आईटी के टाइम पे जो चैप्टर आपको दिए जाते हैं, आपको उन पे फोकस करना है पूरा। आप लोगों को अगर मान लो चैप्टर के अंदर कोई सा भी टॉपिक दे रखा है तो उस टॉपिक के आपको बहुत सारे जो है यहाँ पर जो भी मेथड होते हैं वो अपनाने पड़ेंगे। ये ED, workshop calculation and science, employability skill, इसके कोई मतलब नहीं है, तो इस पर फोकस करने की आपको ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो सवाल है ये सांगनिक भोवाल जी का है, ये बोल रहे हैं तैयारी कैसे करें, मतलब ट्रेड के लिए कुछ नोट्स और वीडियोस मिल जाती तो अच्छा होता, और प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर, ये बच्चे का सवाल है। तो देखो भाई, कोई भी अगर आपको प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स देख के कुछ भी दे रहा है तो प्रीवियस ईयर्स के पेपर DRDO ने लास्ट टाइम पब्लिश नहीं किए थे, प्रीवियस पेपर्स आपको कहीं नहीं मिलेंगे। हाँ, प्रैक्टिस सेट मैं प्रोवाइड कर सकता हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रैक्टिस सेट के साथ आपको नॉन टेक्निकल भी प्रोवाइड कर दूंगा, आईटीआई का जो पार्ट होगा वो भी प्रोवाइड कर दूंगा। हाँ, प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स आपको कहीं नहीं मिलेंगे। कोई भी अगर आपको व्यक्ति प्रीवियस ईयर्स के पेपर दे रहा है, हाँ अगर उसको वो नॉलेज है कि उसको जो है स्टूडेंट्स ने शेयर किए हैं जब वो एग्ज़ाम देने गए थे तो वो अलग बात है, लेकिन आपको प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स कहीं नहीं मिल सकते, इसके प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे और आपको जो है यहाँ पर अलग से जो थ्योरी होती है वो मिल जाएगी, लेकिन प्रीवियस ईयर्स के पेपर आपको कहीं नहीं मिलेंगे। तैयारी कैसे करें, तैयारी के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
नेक्स्ट जो सवाल है, यार ये सवाल ना बहुत परेशान किया है इस सवाल ने, तो ये कंफ्यूज कर रहा है बहुत ज़्यादा जो सवाल है, क्योंकि जो नोटिफिकेशन है ना, नोटिफिकेशन में I T I E S M करके ट्रेड दे रखी है और बच्चे जो है आई सी टी एस एम के हैं। तो ये बच्चा पूछ रहा है sir I C T S M वाले ट्रेड की वैकेंसी इसका इसके पुराने name I T E S M trade के नेम से वैकेंसी दिया है, तो ट्रेड को लेकर ये जो एज जो है जो चल रहा है क्राइटेरिया, आगे चल के डीवी में प्रॉब्लम तो नहीं होगी? देखो भाई, अगर आई सी टी एस एम का पुराना नाम I T E S M था तो कोई दिक्कत नहीं है, आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, एक परसेंट भी आपको परेशानी नहीं होगी, डीवी के टाइम पर भी नहीं होगी, तो बिल्कुल परेशान मत होइए, आप जो है बिंदास तरीके से फॉर्म को फिल कीजिए। कोई परेशानी आती है कमेंट बॉक्स में मेंशन करो, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, फॉर्म आप फिल कर सकते हो। इनको वैसे DRDO को अपने जो नोटिस होते हैं इसको अपडेट करना चाहिए था और नया नाम आई सी टी एस एम रखना चाहिए था ताकि बच्चों को कन्फ्यूज़न ना हो। इस कन्फ्यूज़न की वजह से आई सी टी एस एम के बच्चे बहुत परेशान हैं, क्योंकि उन बच्चों को नहीं पता कि I T E S M, E M S, sorry अगर मैंने ई एस एम बोला है तो गलती है, I T E M S इसका जो है पुराना नाम था। ठीक है, तो आई होप कि इस चीज़ को आप लोग समझेंगे और फॉर्म बिंदास से अप्लाई करो, ठीक है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। परेशान होगे तो फॉर्म भी आप इजीली नहीं फिल कर पाओगे। उसके बाद नेक्स्ट जो सवाल है ये तनेश्वरी जी हैं, ये बोल रहे हैं सर मैं अभी आईटीआई कर रही हूँ, क्या मैं फॉर्म भर सकती हूँ? देखो भाई, अगर आप अभी आईटीआई कर रहे हैं तो आप फॉर्म नहीं फिल कर सकते, आईटीआई आपका कंप्लीट होना चाहिए। ठीक है, आई होप इसका सवाल का जवाब आपको मिल गया। अब एक सवाल जो बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है, मैंने इसमें इंक्लूड नहीं किया है, बहुत सारे सवाल आए थे मल्टीपल, मैं गलती से इंक्लूड करना भूल गया, लेकिन मैं अब बता देता हूँ। देखो भाई, कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने आईटीआई का पेपर दिया है और जिनका रिजल्ट ना 10 सितंबर को आएगा या 11 को आएगा या 8 को आएगा या 7 को आएगा। देखो भाई, आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है फॉर्म फिल करने में, लेकिन एक कंडीशन है, अगर आपका अभी तक रिजल्ट नहीं आया, उस टाइम पे आपका रिजल्ट आ जाता है तो एक कंडीशन पे फॉर्म फिल कर पाएंगे आप। आपके पास आपका सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों आ जाने चाहिए, आप इजीली फॉर्म फिल करने में कोई, कोई कर लेंगे, कोई भी आपको रोकेगा नहीं। इसके बाद एक और सवाल था बच्चे का कि सर अगर नहीं आती मार्कशीट और सर्टिफिकेट तो आप नहीं फिल कर पाओगे भाई, ट्रूली स्पीकिंग फॉर्म आप नहीं फिल कर पाओगे। ठीक है, अब एक और सवाल था जो मेरे माइंड में आ रहा है, मैं इसी में जोड़ देता हूँ। एक बच्चे का सवाल था, सर मेरे पास ना ओरिजिनल ना मार्कशीट है ना सर्टिफिकेट है, मैंने जो डाउनलोड किया है ना, मेरा डाउनलोड वाला है मेरे पास सर्टिफिकेट और मार्कशीट, तो भैया वो दोनों चल जाएगा, बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, दोनों आपका काम करेगा, वो सर्टिफिकेट भी और मार्कशीट भी। आपको लेने की ज़रूरत नहीं है, ओरिजिनल कहीं आप जाओ कॉलेज से लेकर आओ, जो आपके पास है, जो आपको पोर्टल से मिली है, डाउनलोड की है, वही आपका काम कर देगी। आई होप इस सवाल का जवाब आपको अच्छे तरीके से मिल गया होगा। इसके अलावा स्टडी मटेरियल के लिए बच्चे जो परेशान हो रहे हैं, परेशान मत होइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। और अभी मैंने सिर्फ नॉन टेक्निकल पार्ट प्रोवाइड किया है हर बच्चे को, मैंने टेक्निकल पार्ट प्रोवाइड नहीं किया है। टेक्निकल तीस तीन सितंबर, तीस नहीं थर्ड सितंबर को मैंने वादा किया है बच्चों को देने का, तो थर्ड सेप को आपको जो है वो चीज़ भी मिल जाएगी। तो अभी नॉन टेक्निकल वाला पार्ट देखो, और इसके बाद जो है मैंने जो कॉस्ट रखी है 189, इसके अलावा आपको कुछ अलग से पे नहीं करना है। इसमें मैं आपको टेक्निकल भी प्रोवाइड कर दूंगा, नॉन टेक्निकल भी प्रोवाइड कर दूंगा। हाँ, वो जो आप बोल रहे हैं कि सर जी एक बंदा जो है 5000 का कोर्स बेच रहा है, कोई 700 का बेच रहा है, कोई 800 का बेच रहा है, तो हम ले लें। देखो भाई, मैं इस चीज़ पे मैं कुछ टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा। जो मेरे पास चीज़ है बस मैं उससे आपको गारंटी देता हूँ, अगर आप वो पढ़ोगे और जो मैं video lectures fitter turner machinist के दूंगा, मैं गारंटी देता हूँ हंड्रेड परसेंट पास कर लोगे। दूसरे का यार देखो मैं कुछ नहीं बता सकता वो क्या दे रहे हैं, सही दे रहे हैं, गलत दे रहे हैं, मैंने उनके कोर्सेज नहीं देखे हैं। दूसरों का आप देखो, उनके रिव्यूज़ देखो, अगर आपको लगता है कि वो लोग सही चीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं, उनके रिव्यूज़ अच्छे हैं, लोगों ने एग्ज़ाम्स पास किए हैं वहाँ से उनके कोर्स लेके, तो आप ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करना वो मैं आपको बोलूँगा नहीं, ठीक है। बहुत ज़्यादा कहीं आप तीन तीन चार चार पाँच पाँच हज़ार रुपये खर्च कर रहे हो, वो गलत होगा यार। हाँ, कोई मिनिमम कोर्स में दे रहा है 500 में, 700 में, 1000 में, तो आप ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये दो दो ढाई ढाई हज़ार के इतने महंगे जो मिल रहे हैं वो मैं अपनी तरफ से रिकमेंड नहीं करूँगा। इससे बेटर होगा आप अपनी बुक से पढ़ाई करो और मेहनत कर लो। और कोई समस्या आती है यार कमेंट बॉक्स में मेंशन करो। और मैं एक मेल आईडी आपको दे रहा हूँ, Online and Offline Gyan, G Y A N, Gyan at the rate Gmail dot com. तो इस पर आप मुझे कांटेक्ट कर लो, आपको मैं वादा करता हूँ आपको करियर गाइडेंस दे दूंगा। या फिर डिस्क्रिप्शन में मैंने एक मेंबरशिप का लिंक दे रखा है, आप वो लिंक ज्वाइन कर लेना, मेरा पर्सनल जो नंबर है ना वो आपको मिल जाएगा और मैं आपको प्रॉपरली गाइड कर दूंगा, ठीक है। और बाकी स्टडी मटेरियल के परेशान मत होइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पहले नॉन टेक्निकल दूंगा और 3 सितंबर को आपको टेक्निकल प्रोवाइड कर दूंगा। और मैं आपसे वादा करता हूँ, अगर मेरा बजट बन गया, अगर मुझे लगा कि जो मतलब हमें अचीव करना था वो हमने अचीव कर लिया, तो जो मेरे पास फिटर, टर्नर और मशीनिस्ट के लेक्चर है ना वो मैं फ्री कर दूंगा आप सबके लिए, ठीक है। 3 ट्रेड का मेरे पास है, बाकी ट्रेड का मेरे पास जो है वीडियो लेक्चर्स नहीं है, पीडीएफ और ई बुक्स है। 3 ट्रेड के वीडियो लेक्चर्स हैं वो मैं फ्री कर दूंगा आप लोगों के लिए, ठीक है। बाकी धन्यवाद, keep in touch. I hope कि ये लंबी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो 18-19 मिनट की हो गई है और I hope कि इस तरीके से जो मैं आपके लिए Q&A लेकर आऊँ, आगे लेकर आऊँ। अगर आप कमेंट मेंशन करोगे कमेंट बॉक्स में तो मैं आपके लिए नेक्स्ट वीक एक और Q&A की वीडियो लेकर आ जाऊंगा। फिर I think DRDO की जितनी भी समस्याएं आपकी समस्याएं सॉल्व हो जाएगी। और अंत में जाते जाते एक और क्वेश्चन का मेरे पास जो है क्वेश्चन बहुत आ रहा है, सर इस बार आप DRDO के फॉर्म फिल करोगे हमारा? तो मैं जो है 100 बच्चों की रिक्वेस्ट लूँगा, 100 बच्चों से ज़्यादा रिक्वेस्ट नहीं लूँगा। जो बच्चा पहले प्रायोरिटी पे जो है रिक्वेस्ट दे देगा उसका फॉर्म फिल कर दूंगा। 100 के बाद ऑटोमेटिकली लिंक क्लोज हो जाएगा। इस पर चर्चा 3 या 4 तारीख को मैं करूँगा, तो इसके लिए आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए। धन्यवाद, कीप इन टच।